Good morning students. Let's see about IUPAC IUPAC nomenclature. तो IUPAC nomenclature में कैसे रूल्स होते हैं वो देखना है, है ना। तो पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि जब एक कार्बन हो, पहले ये आज रूल्स याद रख देते हैं, सिंगल कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? मीथेन, याद रहना चाहिए आपको। ये टू कार्बन हो तो क्या बोलेंगे उसको? इथेन। तीन कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? प्रोपेन। चार कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? चार कार्बन वाली चेन को क्या बोलेंगे? ब्यूटेन। पाँच कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? पेंटेन। छह कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? हेक्सेन। आज दस तक मैं कराऊँगा। हाँ, सेवन कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? हेप्टेन। क्या नाम है? हेप्टेन। एट कार्बन हो, आठ कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? ऑक्टेन। नाइन कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? नोनेन। दस कार्बन हो तो क्या बोलेंगे? डेकिन। ठीक है, तो ये सारी जो चीज़ है, ये सारी जो चीज़ है वो अल्केन फैमिली के रिलेटेड लगती है। किसके रिलेटेड है? Alkane family. इन सब में इन, यानी सिंगल बॉन्ड हो तब की बात है। किसकी बात है? सिंगल। जब डबल बॉन्ड हो तो ई एन ई हो जाता है, ट्रिपल बॉन्ड हो तो वाई एन ई हो जाता है। वो मैंने आपको ऑलरेडी कराया। ठीक है, चलो आज जाते हैं डायरेक्ट नोमेनक्लेचर जो हमारा है उसमें जाते हैं। तो पहला तो आएगा फर्स्ट रूल जो है, that is nothing but the longest chain rule. कौन सा रूल है? First is nothing but the longest rule chain. कौन सा रूल है? लॉन्गेस्ट चेन रूल, इसको बोलते हैं लॉन्गेस्ट चेन रूल। आपको पहले फाइंड करना है सबसे लंबी चेन कौन सी है, है ना, सबसे लंबी चेन कहाँ पे है। ठीक है, जैसे मैं बात करूँ पहले ही किसी का भी IUPAC नेम लिखना हो तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा? लॉन्गेस्ट चेन फाइंड करनी पड़ेगी। जैसे कार्बन कितना है? दो तीन चार पाँच छः, one two three four five six. ठीक है, तो यहाँ पे ऐसे सी एच थ्री है, तो यहाँ पे दो चेन हो सकती है। कौन सी? देखो, एक तो ये चेन हो सकती है चेन, तो इसमें कितने कार्बन है? One two three four five, और यहाँ पे देखो one two three four five six. और दूसरी चेन कौन सी हो सकती है? दूसरी चेन ये हो सकती है सीधी, दो चेन है यहाँ पे, कौन कौन सी चेन है? एक तो ये chain, chain number one blue वाली, और दूसरी चेन कौन सी? रेड वाली। तो one two three four five six, यानी सिक्स कार्बन होंगे। ये वाली जो स्ट्रेट लाइन वाली वहां पे छह कार्बन है, और ये वाली जो चेन है one two three four five, उसमें फाइव कार्बन है। छह कार्बन पांच कार्बन, तो सबसे बड़ी चेन क्या होगी? सिक्स कार्बन वाली। तो सही चेन कौन सी होगी? दिस वाली, सबसे बड़ी चेन फाइंड करने की। एक और एग्जांपल मैं आपको देखता हूं, देखो तो जैसे मैं बात करूं, यस this one, ऐसा कंपाउंड है C H three C H two C H C H three C H two C H two and C H three. तो चलो इसमें देखो कितनी चेन आएगी। एक चेन ये है, ये कार्बन से जाए तो ये कार्बन तक, और दूसरी चेन कौन सी है? ये वाली है। तो ये वाली चेन में देखो, ये वाली चेन में देखो कितने कार्बन है, ये वाली चेन में देखो कितने कार्बन है, one two three four five six. ये वाली चेन में कितने कार्बन है? सिक्स कार्बन है। और ये वाली चेन में देखो, ये वाली चेन में देखो कितने कार्बन है, one two three four, then it is nothing but the four carbon. छः कार्बन, चार कार्बन, कौन सी चेन बड़ी होगी? छः कार्बन वाली चेन बड़ी होगी। So this is nothing but the six carbon chain. Okay, चलो आगे देखते हैं, आगे देखते हैं तो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे भी C H three, C H two, C H, C H two, C H, C H two, C H three, C H two, C H two, ऐसा कंपाउंड है, देखना। चलो अब देखो कितनी चेन बनेगी इसमें। देखो बहुत सारी बन सकती है। एक तो ये बन सकती है अपनी one two three four five six seven, इसमें कितना है? सेवन कार्बन आए। एक तो ये चेन भी बन सकती है, देखो one two three four five six seven eight, तो इसमें तो एट है, ठीक है। फिर और एक चेन भी बन सकती है, देखो ये वाली, मैं रेड से करूँ तो पता चलेगा, ये वाली ये बन सकती है ना, one two three four five six seven, लेकिन इसमें भी सेवन है। तो हमको कंसीडर कौन सी करनी है? हमको कंसीडर करनी है ये वाली एट कार्बन वाली, क्यों? सबसे ज़्यादा कार्बन है। तो आपको पहचानना है, क्या पहचानना है? सबसे लॉन्गेस्ट चेन कौन है, सबसे पहली चीज ये फाइंड करनी है, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो रूल है that is nothing but the position of substitute.
Second rule is nothing but the position of substitute. Position of substitute में क्या आएगा? पोजीशन ऑफ सब्सटीट्यूट में क्या आएगा? जैसे मैं बात करूं, जैसे मैं बात करूं, देखो जैसे एग्जांपल लेते हैं, जैसे मेरे पास, अ, कितने कार्बन है, वन टू थ्री फोर, चलो फाइव कार्बन की चेन लेता हूँ, C H three, C H, C H two, C H two and C H three. तो यहाँ पे ये कार्बन के पास मैंने सी एच थ्री है, ठीक है। तो चलो अब समझना बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट, अच्छे से ध्यान रखना। एक यहाँ पे substitute that is nothing but the C H three, C H three जो है इसका सब्सटीट्यूट है। तो अब तो एक काम ये हो सकता है कि यहाँ से नंबरिंग हो सकती है, that is nothing but the one two three four और फाइव, ऐसे हम चेन ले सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन हमारे पास ये भी है, देखो कौन सा, ये वाला। यहाँ पे कैसे करेंगे, यहाँ से वन नंबर दे, यहाँ से दो दे, यहाँ से तीन दे, यहाँ से चार और यहाँ से पाँच। ऐसे भी आप पाँच नंबर दे, अ, लिख सकते हो, one two three four five, ये भी जा सकते हो, ये भी जा सकते हो। लेकिन यहाँ पे सब्सटीट्यूट कौन सा है, सी एच थ्री। तो this is nothing but the what, substitute, ये है हमारा सब्सटीट्यूट। तो सब्सटीट्यूट को सबसे हमको क्या नंबर देना है, लोएस्ट। यानी अगर आप यहाँ से नंबर दोगे, ये साइड से नंबर दोगे तो four number C H three को मिलेगा, और यहाँ से नंबर दोगे तो सी एच थ्री को कौन सा नंबर मिलेगा, दूसरा नंबर मिलेगा। तो दूसरा नंबर यानी लोएस्ट नंबर के हिसाब से हमको नंबर क्या देना पड़ेगा, ये कंपाउंड में C H two, C H two, C H three. हमारे पास पॉसिबिलिटी दोनों साइड से थी, यहाँ से भी जाए यहाँ से भी जाए, लेकिन सी एच थ्री को हमको नंबर कौन सा चाहिए, सब्सटीट्यूट को लोएस्ट नंबर चाहिए। कौन सा नंबर चाहिए, लोएस्ट। यानी यहाँ से अगर हम करेंगे one two three four and five, तो सेकेंड नंबर के हिसाब से उसको लोएस्ट नंबर मिलेगा, यानी लोएस्ट नंबर सब्सटीट्यूट को मिलना चाहिए। समझ में आ रहा है? सो, इस हिसाब से हमको काम करना होता है, ठीक है। चलो फिर एक और एग्जांपल लेते हैं। चलो ये एग्जांपल भी इंटरेस्टिंग है, देखना। C H three, C H, C H two and C H three. यहाँ पे C H two, C H two and C H three, ऐसा कुछ है, है ना। चलो अब देखते हैं। अब चेन कितनी, क-, पहले तो सबसे क्या करने का, चेन बनाने का, सबसे बड़ी चेन। तो यहाँ से देख के आपको पता चलेगा कि सब, एक तो ये चेन हो सकती है, है ना? ये चेन हो सकती है ना? देखो तो यहाँ पे क्या आएगा? One two three four five six ऐसा भी हो सकता है। और दूसरा भी हो सकता है, कैसे? One two three four five six यहाँ पे सी ए थ्री तो क्या है? मिथाइल है, ठीक है? तो जब रेड वाला जाते हैं तब मिथाइल को कौन सा नंबर मिलता है? तीन मिलता है। और जब यहाँ से जाते हो तब मिथाइल को फोर नंबर मिलता है। तो हमको कौन सा चेन लेने का? ये वाला चेन लेने का। क्यों? क्योंकि सब्सटीट्यूट जो है उसको क्या नंबर मिलना चाहिए? लोएस्ट नंबर मिलना चाहिए। सो हम नंबर कहाँ से, लॉन्गेस्ट चेन तो ये रखी, लेकिन हम कौन से नंबर देंगे? One two three four five and six, क्योंकि मिथाइल को हमको कौन सा नंबर देना है? लोएस्ट नंबर। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो चलो इसके नाम लिखना स्टार्ट करते हैं। धीरे धीरे अपन को नाम लिखना है। तो पहला कंपाउंड लेते हैं, ये वाला, है ना? चलो चलो ये भी ले सकते हैं अपन, फोर कार्बन वाला जो है वो भी ले सकते हैं। चलो एक पहला वाला जो कार्बन लिया उसका नेमिंग, IUPAC नेम कैसे लिखा जाता है, ठीक है? चलो देखना, हम्म, बहुत इजी है। अब अब अभी समझने का बारी है। C H three C H two C H C H three C H two C H two and C H three. तो पहले क्या करेंगे अपन, बोलो पहले क्या करेंगे? पहले तो हम देखेंगे कि लॉन्गेस्ट चेन कौन सी है। तो लॉन्गेस्ट चेन के रिलेटेड बात करें तो ये हमको पता है कि भाई लॉन्गेस्ट चेन है। फिर मिनिमम नंबर उसको मिलना चाहिए, यानी यहाँ से ही नंबर देंगे one two three four five six, ठीक है। अब थर्ड नंबर पे क्या है? थर्ड नंबर पे सब्सटीट्यूट कौन सा है? C H three, that is nothing but the methyl. तो ये क्या होगा? थ्री मिथाइल, थ्री मिथाइल, कितने कार्बन है? One two three four five six, hexane. This is the IUPAC नाम। ये क्या करने का, तीन के बाद ऐसा एक करने का हाइपन, फिर आएगा मिथाइल, सबसे फर्स्ट लेटर कैपिटल एम, फिर कहीं पे कैपिटल लेटर नहीं होना चाहिए, फर्स्ट लेटर ही कैपिटल, यहाँ पे हाइपन है, फिर एम कैपिटल, फिर पूरा एक साथ ही लिखने का नाम, बीच में जगह भी नहीं छोड़ने की, ठीक है। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं, अभी जो हमने लिया वो ही लेते हैं। जैसे हमारे पास कंपाउंड ऐसा है, C H three C H C H two C H two C H three यहाँ पे क्या है? सी एच थ्री तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो क्या होगा? One two three four and five है ना? तो यहाँ पे सेकंड के साथ कौन सा कनेक्टेड है? C H three methyl connected है तो क्या आएगा? टू के साथ क्या कनेक्टेड है? मिथाइल है तो आएगा टू मिथाइल नाम कैसे लिखना है? Two methyl one two three four five two methyl कितने कार्बन है? एक, दो, तीन, चार, पाँच। पेंटेन टू मिथाइल पेंटेन है ना? इजी है? और एक एग्जांपल देखते हैं, जो भी आपने देखा, ये वाला ही। क्या आएगा यहाँ पे? देखो। C H three C H C H two और सी एच थ्री तो C H two C H two C H three ऐसा था? तो हमने नंबर कहाँ से किया? बोलो। नंबर यहाँ से किया क्योंकि लोएस्ट नंबर मिलना चाहिए तो one two three four five six है ना? तो उस हिसाब से देखें तो थ्री के ऊपर क्या है? थ्री के ऊपर क्या है? मिथाइल है तो क्या आएगा? थ्री मिथाइल तीसरे ऊपर क्या है? मीथेन तो उसको क्या लिखते हैं? मिथाइल लिखते हैं। थ्री मिथाइल कितने कार्बन है? एक, दो, तीन, चार, पाँच छ थ्री मिथाइल हेक्सेन क्या आएगा? थ्री मिथाइल हेक्सेन ठीक है? तो ऐसे IUPAC करते हैं। तो दो रूल अपन ने देखे। कौन से? पोजीशन ऑफ़ सब्सटीट्यूट फ़र्स्ट वाला रूल कौन सा देखा? लॉन्गेस्ट चेन रूल वाला देखा। चलो, अब तीसरा रूल देखते हैं। Third rule is nothing but the lowest locant rule कौन सा रूल है थर्ड वाला? Third rule is nothing but the lowest locant rule. Lowest locant rule में क्या आएगा? लोएस्ट लोकेंट रूल में क्या आएगा? जैसे जैसे मैं बात करूँ, सात कार्बन हमारे पास। Let's say seven one two three four five six seven seven carbon है है ना? तो सेवन कार्बन के हिसाब से अगर हम जाए सेवन कार्बन के हिसाब से अगर हम जाए तो हमको लोएस्ट लोकल का समझना है ना? तो चलो देखते हैं, जैसे यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे फोर्थ वाले पे भी सी एच थ्री है, और यहाँ पे भी क्या है? सी एच थ्री है। ठीक है? तो चलो अब देखो, यहाँ पे तो हम अब आपको ये तो आना चाहिए, हाँ, हाइड्रोजन कितने लिखने हैं, क्या करना है, या अब आपको आना चाहिए। इतना बेसिक अभी आपका हो चुका है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो क्या होगा। लोएस्ट लोकल रूल के हिसाब से एक तो पहले अपन क्या करेंगे, सबसे बड़ी चेन देखेंगे बड़ी, है ना। तो बड़ी चेन क्या आएगी, one two three four five six, यही आ सकती है और कोई ऑप्शन नहीं है ना। तो यहाँ से जाए one two three four five six and seven, तो सेकंड के ऊपर क्या है, सी एच थ्री है। फोर्थ के ऊपर क्या है, सी एच थ्री है। सिक्स के ऊपर क्या है, सी एच थ्री है, ठीक है, समझ में आ रहा है। टू थ्री सिक्स सबके ऊपर सी एच थ्री है, ठीक है। तो आप तो इजीली नाम लिख पाओगे, कैसे, जैसे दो चार छः, तो क्या लिखने का, two comma four comma six, two four and six, सब पे ऊपर क्या है, मिथाइल, लेकिन कितने मिथाइल है, वन टू थ्री, तो क्या लिखोगे, ट्राई मिथाइल, ट्राई मिथाइल, कितने कार्बन है, one two three four five six seven, seven के हिसाब से क्या आएगा, हेप्टेन, क्या आएगा, हेप्टेन। समझ में आ रहा है। अब लोएस्ट वाला रूल कहाँ पे लगेंगे, अब मैं आपको समझाता हूँ। देखो जैसे हमारे पास चेन ऐसी है, C H three C H C H two C H C H C H three, तो सी एच थ्री नीचे, सी एच थ्री नीचे और सी एच थ्री नीचे, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम जाए, यहाँ से अगर हम जाए तो one two three four five और सिक्स, अगर लॉन्गेस्ट चेन के हिसाब से जाए तो हम ये नंबर ले सकते हैं। दूसरा नंबर ये, तो यहाँ से जाए तो क्या लिख सकते हैं, देखो टू फोर और फाइव, अच्छे से देखना, इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, टू फोर एंड फाइव, फिर ट्राई मिथाइल लिख सकते हैं, है ना। और यहाँ से अगर हम नंबर ले, यहाँ से अगर ले तो क्या आएगा, one two three four five and six. तो ये ब्लू वाले से अगर देखें तो क्या होगा, टू थ्री फाइव, तो यहाँ पे टू फोर फाइव आएगा और यहाँ से जाओगे तो टू थ्री फाइव आएगा ट्राई मिथाइल। तो हमको जहाँ पे भी लोएस्ट नंबर है, यहाँ पे थ्री है और यहाँ पे फोर है, तो ये करेक्ट लगेगा क्योंकि लोएस्ट लोकंट रूल है। समझ में आया? तो आपको चेन कहाँ से लेनी पड़ेगी, यहाँ से। क्यों, टू थ्री फाइव आता है और यहाँ पे टू फोर फाइव आता है, तो आपको टू थ्री फाइव वाला सही रहेगा। तो जिसको बोलते हैं लोएस्ट लोकंट रूल। समझ में आ रहा है? चलो अब फोर्थ रूल जाते हैं। Fourth rule is nothing but the naming, naming compounds Naming compounds with more than one substitute, more than one substitute. यानी कंपाउंड का जो नाम लेना है एक से ज्यादा सब्सटीट्यूट में, ठीक है। कैसे करेंगे, चलो करते हैं अपन। जैसे मैं बात करूं, हमारे पास एक एग्जांपल है सी एच थ्री, चलो अब कितने हैं हमारे पास कार्बन, कितने हैं हमारे पास, one two three, one two three, so one two and three, ठीक है, वन टू एंड थ्री है। अब सेकंड के ऊपर देखो मिथाइल ऊपर भी है नीचे भी है, है ना, तो क्या होगा टू टू डाई मिथाइल, क्या आएगा डाई मिथाइल, कितने कार्बन है, एक दो, दो मिथाइल के है, क्या आएगा टू टू डाई मिथाइल, कितने कार्बन, तीन कार्बन, प्रोपेन, ठीक है। चलो आगे जाते हैं। अगर ऐसा स्ट्रक्चर हो C H three C H C H C H three C H three and C H three, ऐसा अगर स्ट्रक्चर है तो ये स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर हम जाए तो आएगा यहाँ पे वन, यहाँ पे आएगा टू, यहाँ पे आएगा तीन, यहाँ पे आएगा चार, है ना, वन टू थ्री फोर ऐसा आएगा। अब देखो सेकंड के ऊपर क्या है मिथाइल, थर्ड के ऊपर क्या है मिथाइल, तो टू एंड थ्री के दोनों के साइड क्या है मिथाइल मिथाइल है, तो उसका नाम क्या लिखेंगे टू थ्री, कितने कार्बन, दो मिथाइल ग्रुप है यानी डाई मिथाइल, कितने कार्बन है एक दो तीन चार, यानी ब्यूटेन। सिंपल है, ठीक है। चलो फिर जाते हैं नेमिंग डिफरेंट सब्सटीट्यूट। चलो ठीक है, फिफ्थ रूल है naming of different substitute. Naming different substituents.
जैसे डिफरेंट सब्सटीट्यूएंट के रिलेटेड बात करें तो just like this C H three C H two C H C H C H two C H three और यहाँ पे अगर हम बोले तो C H two and C H three यहाँ पे अगर हम बोले तो सी एच थ्री अब ये वाला जो जाता है, उस हिसाब से अपन को अब समझना है कैसे जा रहा है, ठीक है? चलो समझना पहले। पहले तो हम क्या पकड़ेंगे? लॉन्गेस्ट चेन है ना? तो लॉन्गेस्ट चेन यानी अगर हम यहाँ से देखें, ये साइड से नंबरिंग करें तो ये one two three four five and six तो उस हिसाब से ये हिसाब से जाए तो थ्री के ऊपर क्या है देखो? थ्री के ऊपर क्या है? इथाइल है एंड फोर के ऊपर क्या है? मिथाइल यानी थ्री इथाइल और फोर मिथाइल ऐसा है। ठीक है? और अगर हम यहाँ से नंबरिंग करें, यहाँ से नंबरिंग करें तो one two three four five and six ऐसा है। तो ये हिसाब से देखें तो क्या आएगा? ये हिसाब से ब्लैक वाले से देखें तो थ्री के ऊपर क्या आ रहा है? मिथाइल एंड फोर के ऊपर क्या आ रहा है? फोर के ऊपर क्या आ रहा है? फोर के ऊपर देखो इथाइल। तो ऐसे जब फंसते हो आप, ऐसे जब जाते हो, फंस जाते हो कि भाई थ्री के ऊपर इथाइल और फोर मिथाइल, यहाँ से ऐसा आता है और यहाँ पे थ्री मिथाइल फोर इथाइल है, तो उस टाइम क्या आपको देखना है अल्फाबेटिकल ऑर्डर। क्या देखना है? अल्फाबेटिकल ऑर्डर। जैसे थ्री तो ई इथाइल है, है ना? ए बी सी डी में ई पहले आता है तो ई वाले को पहले प्रायोरिटी आप रखनी है। किसको पहले प्रायोरिटी देनी है? ई वाले को। जब जब सो दोनों सेम नंबर, जैसे थ्री इथाइल और थ्री मिथाइल में से किसको पहले लेना पड़ेगा? थ्री इथाइल वाले को। तो चेन यहाँ पे जाएगी, तो इसका नाम क्या है बनेगा बोलो? थ्री के ऊपर इथाइल, यानी three ethyl four methyl four methyl, कितने कार्बन है? One two three four five six, hexane. क्या आएगा? हेक्सेन। ठीक है, चलो और एक एग्जांपल लेते हैं। C H three C C H three C H two C H two C H two C H two and C H three.
चलो now one two three four five six seven, ठीक है, ऐसा है। अब टू के ऊपर क्या है, टू पे ऊपर ग्रुप क्या है, इथाइल है, टू के ऊपर इथाइल है। So this is nothing but the two के ऊपर इथाइल भी है और टू के नीचे मिथाइल भी है, यहाँ पे इथाइल भी है और मिथाइल भी है नीचे, दोनों एक ही है, सेकंड पे ही इथाइल मिथाइल दोनों है। पहला कौन सा लिखने का, इथाइल, क्योंकि अल्फाबेटिकली ई पहले आता है, एम लास्ट में आता है। तो इसका कैसे लिखेंगे, टू इथाइल टू मिथाइल, कितने कार्बन है, one two three four five six seven, आएगा हेप्टेन। जगह नहीं छोड़नी चाहिए, मेरी थोड़ी छोटी छूट गई है लेकिन जगह नहीं छूटनी चाहिए, कंटिन्यूस लिखने का, ठीक है। तो this is nothing but the heptane. चलो अब जाते हैं नेमिंग ऑफ कॉम्प्लेक्स चेन। किसमें जाते हैं, naming of complex chain. Six one, naming of complex chains. जैसे कॉम्प्लेक्स चेन का नेमिंग करना हो तो कैसे करेंगे, जैसे मैं बात करूं कार्बन हमारे पास ऐसे है, दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। So C H three C H two, यहाँ पे चेन लगाऊंगा C H C H two C H two C H two and C H three, ठीक है। अब नीचे जो चेन जा रही है उसमें आएगा सी एच, तो यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे C H C H three, यहाँ पे वापस C H three. Okay, so one two three, ये मैं आपको बाद में, अभी वन टू थ्री मत करो, पहले तो हमको ये ले लो कि सबसे बड़ी चेन कौन सी है। चेन तो यही आएगी, है ना। सो वन, ये निकाल दो, अभी ज़रूरत नहीं है, ये बात मैं आपको समझाता हूँ मैं। One two three four five six seven, लेकिन ये तो देखो चेन भी है, this is the chain also, और चेन के साथ दूसरी भी चेन है, सब चेन, जिसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स चेन। एक चेन के अंदर दूसरी चेन और उसके अंदर भी वापस तीसरी, जिसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स चेन, ठीक है। तो देखो थर्ड नंबर पे कॉम्प्लेक्स चेन है, तो यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स चेन में तीसरे नंबर के कार्बन के ऊपर कितने कार्बन है, देखो एक दो तीन, फ़र्स्ट कार्बन पर मिथाइल ग्रुप है और दूसरे कार्बन पे भी मिथाइल ही है। फ़र्स्ट और सेकंड दोनों कार्बन के ऊपर क्या है? मिथाइल है। तो उसको कैसे लिखने का देखो, पहले थ्री लिख देने का, क्योंकि थ्री कार्बन पे कॉम्प्लेक्स चेन है। थ्री के बाद डैश करने का, फिर लिखने का, क्या लिखने का, कितना है? वन और टू मिथाइल है तो लिखने का वन टू कितना हुआ मिथाइल? दो तो लिखने का डाई मिथाइल डाई मिथाइल। फिर आ, कितने ये कार्बन है अपने? तीन तो डाई मिथाइल प्रोपाइल। क्या लिखने का? जो भी हो, जितने कार्बन के पास वाइल लिखने का, प्रोपाइल। और कार्बन कितने? एक दो तीन चार पाँच छः सात, जिसको बोलते हैं हेप्टेन। क्या बोलते हैं? हेप्टेन। ठीक है, तो उस हिसाब से आपको नेम लिखने होते हैं। ठीक है, तो ये थोड़े ज़्यादा एग्जाम्पल करेंगे तब आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलो आज आ, सिर्फ अल्केन का मैंने IUPAC रूल का समझा है, कल और थोड़े रूल्स है वो भी मैं कल आपको एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है, चलो आज यहाँ तक रखते हैं अपन।